हेलो दोस्तों, एक बार फिर ALFA BEVERAGES यूट्यूब चैनल आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हमारी अल्फा ब्रांड की जूस फिलिंग मशीन। ये बिजनेस करने के लिए आपको शॉप, गोडाउन, दुकान वगैरह कोई भी चीज़ रखने की ज़रूरत नहीं है। बिजनेस करने के लिए आप घर से आपका खुद का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो, आपकी खुद की प्रोडक्ट बना सकते हो और मार्केट में सेल कर सकते हो। छोटी सी मशीन से आप 40 तरह की अलग अलग प्रोडक्ट बना के मार्केट में सेल कर सकते हो और रोजाना 2500 से 3000 रुपये का कमाई कर सकते हो दोस्तों। ये बिजनेस करने के लिए आपको ज़्यादा इन्वेस्ट करने का भी जरूरत नहीं है। आज हम आपको ये वीडियो में पूरे पूरा मालूमात देंगे कि ये मशीन को कैसे ऑपरेट करना है, इसमें से जो अलग अलग प्रोडक्ट बनती है उसको आप कैसे बना सकते हो, कैसे पैकिंग कर सकते हो, और आप जूस फिलिंग मशीन खरीदना चाहते हो तो क्या देख के आपको जूस फिलिंग मशीन खरीदना है, कैसी क्वालिटी आपको देख के मशीन खरीदना है, वो पूरे पूरा मालूमात हम आपको आज देने वाले हैं। तो शुरू से लेकर आखिरी तक वीडियो को देखिए तो आपको ये, ताकि आप, आपको मशीन का पूरे पूरा मालूमात मिल जाए। मशीन आपको कैसे आप खरीदना चाहते हो तो कैसे मिलेगी, आपके सिटी तक कैसे पहुंचेगी, मशीन का प्राइस क्या रहेगा, पूरे पूरा मालूमात हम आपको आज देने वाले हैं। तो शुरू से लेकर आखिरी तक वीडियो को देखिए ताकि आपको मशीन का पूरा जानकारी मिल जाए दोस्तों। तो ये हमारी कंपनी की अल्फा ब्रांड की single flavour shaped pouch filling machine है, जूस फिलिंग मशीन है। इसमें से आप कोई भी जूस का प्रोडक्ट अलग अलग शेप में, अलग अलग बोटल्स में या फिर इस तरह के आपको पाउच में भरना है तो इसमें भर सकते हो। या आप देख सकते हो 150 ml का ये एक पाउच है, ये लीची का पाउच है। इसमें आप बहुत अलग अलग फ्लेवर्स में पाउच भर के मार्केट में सेल कर सकते हो, जैसे कि ऑरेंज है, कोला है वगैरह। या फिर आपको इस तरह का पाउच भरना है, छोटा पाउच फिल करना है, ये अलग अलग शेप में पाउच आता है। स्ट्रॉबेरी रहता है तो स्ट्रॉबेरी के शेप में आता है, ये लीची का पाउच है तो लीची के शेप में, ये 50 एम एल का पाउच है दोस्तों। फिर 100 एम एल का आता है, 150 एम एल का आता है। बहुत अलग अलग क्वालिटी में अलग अलग फ्लेवर्स में पाउच आता है। बहुत सारी अलग अलग फ्लेवर्स बना के, अलग अलग शेप बना के आप मार्केट में सेल कर सकते हो। ये जो 150 एम एल का एक पाउच रहता है, जो ये एक पाउच अगर आप बनाते हो तो उसका लागत आता है दो रुपये दोस्तों। दो रुपये में पाउच का चार्ज आ गया, इसमें जो आप फ्लेवर्स फिल करोगे उसका चार्ज आ गया, इलेक्ट्रिसिटी आ गया, सारा चीज़ मिला के आपको दो रुपये में पड़ता है। उसको आप होलसेल में तीन से साढ़े तीन रुपये में आराम से सेल कर सकते हो। या फिर आपको ये मशीन में से इस तरह का बोतल फिल करना है तो इस तरह का बोतल भी आपकी खुद की कंपनी का बोतल बना के आप मार्केट में सेल कर सकते हो। इस तरह का एक बोतल आप बनाते हो, जैसे कि ऑरेंज फ्लेवर का आपने ऑरेंज जूस का बोतल फिल किया तो आपको एक बोतल पड़ता है साढ़े चार से पाँच रुपये में। उसमें बोतल का चार्ज आ गया, कैप का चार्ज आ गया, इसमें जो जूस आता है उसका चार्ज आ गया, यहाँ पे आपकी ब्रांड का आप जो स्टिकरिंग लगाओगे उसका भी चार्ज आ गया। सब कुछ मिला के आपको मैक्सिमम पाँच रुपये में गिरता है। उसको आप इजीली मार्केट में होलसेल में सात रुपये में सेल कर सकते हो दोस्तों। और अगर आपको इस तरह के पेपर बोर्ड पाउच फिल करने, इसमें भी बहुत सारी अलग अलग फ्लेवर्स आती है। मैंगो आता है, लीची, पाइनएप्पल वगैरह बहुत सारी अलग अलग फ्लेवर्स आती है। वो भी आप अलग अलग फ्लेवर्स में इसको फिल करके मार्केट में सेल कर सकते हो। या आप देख सकते हो दो सौ एम एल का एक पाउच रहता है, इसको भी आप इजीली मार्केट में सेल कर सकते हो। और ये जो पाउच रहता है ये रिटेल में सेलिंग के लिए जाता है पाँच रुपये में। यहाँ पे इसका प्राइस भी लिखा हुआ रहता है, आपको दो रुपये में घर में गिरता है, साढ़े तीन में होलसेल में जाता है और रिटेल में पाँच रुपये में ये जाता है दोस्तों। ये आप देख सकते हो।
तो हम आपको ये मशीन में से एक पाउच भर के भी दिखाएंगे। ये मशीन में हमने ऑटोमेटिक सेटिंग दिया हुआ है, आपने जितना एमएल सेट किया है उतना एमएल ही इसके अंदर से निकलेगा। जैसे कि आप 150 एमएल का प्रोडक्शन निकाल रहे हो, मशीन में आपने 150 एमएल सेट कर दिया है, इसलिए स्विच पुश करोगे इसलिए 150 एमएल निकल के बंद हो जाएगा। फिर यहाँ से सील करके पैकिंग करके आपका प्रोडक्ट हो जाता है रेडी। जैसे कि ये मशीन में से आप 20 एमएल से लेकर 5 लीटर तक की कोई भी प्रोडक्ट भर सकते हो। अगर आपको पानी का बोतल भरना है तो आप आरओ प्लांट लगा के पानी की बोतल का प्रोडक्शन भी कर सकते हो दोस्तों। अभी ये मशीन में से हम आपको एक पाउच भर के दिखाएंगे, ये मशीन को कैसे ऑपरेट करते हैं, इसमें से कैसे पाउच भरते हैं। अभी ये मशीन में हमने 150 एमएल का सेटिंग करके रखा हुआ है, तो अभी इसमें से हम आपको भर के दिखाएंगे। ये हमने 150 एमएल का सेट किया है, इसलिए 150 एमएल निकल के बंद हो गया है, ये आप देख सकते हो। अभी यहाँ से आपको इसको सीलिंग कर लेना है। ये सीलिंग हो गया, ये पाउच हो गया रेडी, ये आप देख सकते हो। इजी टू ऑपरेट है, बिल्कुल इजीली वो मशीन को आप ऑपरेट कर सकते हो। सिंगल फ्लेवर की जो मशीन रहती है इसमें आप एक घंटे में 300 पाउच का प्रोडक्शन निकाल सकते हो। डबल फ्लेवर की रहती है ये जो मशीन है, ये विथ कैपिंग है, यहाँ से आप बोतल भी इसको पैक कर सकते हो। ये डबल फ्लेवर की मशीन है, एक वाल ये साइड रहता है, एक वाल जो पीछे की साइड रहती है वहाँ पे रहता है। पीछे पाउच का प्रोडक्शन होता है, यहाँ पे बोतल का प्रोडक्शन होता है दोस्तों। अभी एक मशीन, एक ये मशीन में से हम आपको बोतल भर के भी दिखाएंगे। ये 200 ml का बोतल है, तो यहाँ से डिस्प्ले में से हम 200 ml का सेटिंग कर लेंगे। ये हमने 200 ml का सेटिंग कर लिया है यहाँ पे। अभी एक बोतल हम आपको इसमें से भर के दिखाएंगे। ये आप देख सकते हो 200 ml निकल के बंद हो गया। आपको जितना सेटिंग करना है 200, 300, 400, 500, जितने ml की बोतल वगैरह आपको भरनी है उतना इसमें से आप सेटिंग इजीली कर सकते हो। और यहाँ से हम आपको कैपिंग मशीन में इसको कैपिंग करके भी दिखाएंगे। ये कैपिंग का स्विच दिया है, यहाँ से हम इसको ऑन कर लेंगे। ये हो गया रेडी। यहाँ पे आपकी ब्रांड का स्टिकरिंग लगाइए, आप स्टिकरिंग लगा के मार्केट में जाने के लिए रेडी है। और ये मशीन के साथ में हम आपको जो सीलिंग मशीन भी देते हैं, बेहतरीन क्वालिटी का सीलिंग मशीन देते हैं। इसमें से आप पाउच वगैरह तो पैक कर ही सकते हो दोस्तों, बट अगर आपको पाउच के बाद प्रोडक्शन पाउच का निकालने के बाद इस तरह का पन्नी बनाने का रहता है, जो होलसेल में मार्केट में सेलिंग के लिए जाता है, 10, 15, 20 अलग अलग पीस का पैकिंग रहता है, वो भी इसमें से आप इजीली पैकिंग कर सकते हो। दोनों यूज़ में आती है ये मशीन, इसलिए हम कस्टमर को बेहतरीन क्वालिटी का सीलिंग मशीन देते हैं जो दोनों में यूज़ हो सके। सिर्फ पाउच पैकिंग करने के लिए हम सीलिंग मशीन नहीं देते, हम ऐसा सीलिंग मशीन देते हैं कि जिसमें दोनों का पैकिंग हो दोस्तों।
और मशीन की क्वालिटी की बात करें कि आप अगर पाउच मशीन इस तरह का खरीदना चाहते हो तो क्या चीज़ देख के आपको क्या क्वालिटी देख के मशीन खरीदना चाहिए। सबसे पहले हमारी अल्फ़ा ब्रांड की जो मशीन रहती है ये पूरी पाइप के फैब्रिकेशन पर बनी हुई पूरी रहती है। आप देख सकते हो पूरे पाइप के फैब्रिकेशन ऊपर बनाया हुआ है पूरे मशीन को, और स्टेनलेस स्टील में पूरी मशीन को बनाई है। दूसरी मेन चीज़ ये कि हम इसमें जो वाल यूज़ करते हैं ये हैवी क्वालिटी का एकदम हैवी वाल यूज़ करते हैं, जिसको आप कैसे भी रफली पाउच को भरते हो तो पाइप मुड़ता नहीं है, पीच नहीं हो जाता है, दब नहीं जाता है। इसकी वजह से ये हमने बेहतरीन क्वालिटी का वाल यूज़ किया है। ये सारी चीज़ें आप देख के मशीन खरीदे। आप जूस मशीन खरीदना चाहते हो, जूस फिलिंग मशीन, तो ये सारी चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। ये आप देख सकते हो हमने ये बेहतरीन क्वालिटी का यहाँ पे वाल लगा दिया है। यहाँ पे सीलिंग मशीन ऑन करने के लिए जो होल्डर दिया हुआ रहता है, ये आप देख सकते हो सीलिंग मशीन ऑन करने के लिए जो होल्डर रहता है, यहाँ पे आप देख सकते हो ये भी बेहतरीन क्वालिटी का 20 एम्पियर का हमने होल्डर दिया हुआ है, जिसकी वजह से फ्यूचर में आपको कोई बड़ा बड़े वोल्टेज वाला भी आपको सीलिंग मशीन ऑन करना है तो इसमें इजीली आप कर सकते हो। ऑन ऑफ का स्विच जो रहता है, एमसीबी लगाया है दोस्तों हमने इसके अंदर, सादा वाला स्विच नहीं लगाया है। फ्यूचर में कभी भी मशीन के अंदर कोई प्रॉब्लम होता है, अर्थ का प्रॉब्लम होता है, तो इजीली ये स्विच ट्रिप हो जाता है दोस्तों। शॉर्ट सर्किट का इसमें कोई डर नहीं है आपको। मशीन जो रहती है इसके अंदर एमसीबी जो रहता है पूरा ट्रिप हो जाता है दोस्तों। और ये मशीन में हमने यहाँ पे एक एम्पियर मीटर भी लगा दिया है, इसके अंदर आपको वोल्टेज दिखाई देगा कि मशीन में ऊपर से कितना वोल्टेज आ रहा है, कितना पावर आ रहा है, वो यहाँ पे आपको दिखाई देगा। ये हमने मशीन यहाँ पे एक स्टार्ट करके रखी हुई है, ये आप देख सकते हो यहाँ पे जो वोल्टेज आ रहा है वो दिखा रहा है 224 वोल्ट आ रहा है अभी, ये दिखाई दे रहा है। तो ये सारी चीज़ अगर आप जूस फिलिंग मशीन खरीदना चाहते हो तो ये सारी चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, ये सारी चीज़ देख के मशीन को खरीदे। और कस्टमर हमारे पास से मशीन खरीदते तो मशीन का जो प्राइस रहेगा उसमें ऑल इंडिया ट्रांसपोर्टिंग फ्री है। पूरे इंडिया में आपको कहीं पर भी मशीन चाहिए, ऑल इंडिया में हम आपको फ्री में ट्रांसपोर्टिंग करवा के देंगे, उसका अलग से कोई भी चार्ज नहीं है। जो मशीन का प्राइस रहेगा उसमें इंक्लूडिंग है। प्लस यहाँ पे जितने सारे ये पाउच वगैरह रखे, अलग-अलग फ्लेवर्स में, अलग-अलग शेप में पाउच वगैरह रखे, ये भी आपको मशीन के साथ में बिल्कुल फ्री में मिलने वाले हैं दोस्तों। ये सारे पाउच रखे, वन थाउजेंड पाउच यहाँ पे हमने रखे हुए, सारे पाउच आपको फ्री में मिलने वाले। यहाँ पे उसका एसेंस रखा हुआ है, वो भी आपको सारा चीज़ इसके साथ में फ्री में मिलने वाला है। जो मशीन का प्राइस रहेगा, एक सीलिंग मशीन आपको फ्री में मिलने वाला है। और ये हम आपको जो एसेंस भी देते, एकदम नेचुरल एसेंस देते, कस्टमर आपके जो पीते हैं उनको एकदम नेचुरल टेस्ट लगेगा ये पिएंगे तो। और इसमें सारा रेसिपी भी लिखा हुआ रहता है, इसको फ्लेवर्स को कैसे बनाना है, कितना शुगर डालना है, कितना पानी डालना है, वो भी यहाँ पे सारा रेसिपी लिखा हुआ है तीनों लैंग्वेज में दोस्तों। इंग्लिश में लिखा हुआ है, हिंदी में लिखा हुआ है और गुजराती में लिखा हुआ है, तीनों लैंग्वेज में लिखा हुआ है कि इसको कैसे बनाना है। फिर भी आपको समझ में नहीं आता है तो आप हमें कॉल कीजिए, हम आपको कॉल में सारा चीज़ जानकारी, सारा मालूमात दे देंगे, आपके पास मशीन पहुंच जाती है उसके बाद। अब मशीन की प्राइस की बात करें तो सिंगल फ्लेवर की जो सेपरेट पाउच फिलिंग मशीन है उसका प्राइस है twenty one thousand rupees. Twenty one thousand में आपको मशीन मिलेगा, ट्रांसपोर्टिंग मिलेगा, ये सारे आपको पाउच वगैरह मिलेंगे, फ्लेवर्स मिलेगा, सीलिंग मशीन मिलेगा, ये सारी चीज़ आपको मशीन के साथ में फ्री में मिलने वाली है। और आप ये वीडियो देख के हमें कांटेक्ट करते हैं दोस्तों तो आपको डिस्काउंट मिल रहा है ये मशीन के अंदर। ये वीडियो देख के आप अगर कांटेक्ट करेंगे तो ये मशीन आपको सिर्फ पड़ेगी सोलह हज़ार रुपये में दोस्तों। जी हाँ, बिल्कुल सोलह हज़ार रुपये में आपको मशीन पड़ने वाली है। Transporting free, flavour free, pouch free, sealing machine free, ये सारा चीज़ आपको मशीन के साथ में फ्री में मिलने वाला है। तो आप इस तरह की मशीन खरीदना चाहते हो तो हमारे नंबर पे कांटेक्ट करें। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है nine two six five four seven one seven one seven, seven two zero one zero three one seven one seven. अभी ये मशीन में हम आपको बताएंगे कि फ्लेवर्स आपको कैसे लगानी है। तो फ्लेवर्स बना के आपको इस तरह के बाउल में भर लेना है आपको फ्लेवर्स, जो भी आप फ्लेवर्स बनाते हो। फिर मशीन में इस तरह का एक पाइपलाइन निकलता है, ये आप देख सकते हो मशीन में से इस तरह का एक पाइपलाइन निकलता है, वो आपको इस तरह के बाउल में लगा देना है। फिर मशीन को जितना फ्लेवर चाहिए रहेगा उतना मशीन खींचती रहेगी। ये आप देख सकते हो पीछे की साइड हमने इसमें बाउल इस तरह का लगाया हुआ है, इसमें हमने पाइपलाइन दे दिया है। मशीन को जितना फ्लेवर चाहिए उतना मशीन खींचती रहेगी दोस्तों। तो अभी के टाइम में बहुत ही अच्छा चलने वाला बिजनेस है, इसमें ज़्यादा आपको इन्वेस्ट करने का ज़रूरत नहीं है। सिंगल फ्लेवर की मशीन है, एक दिन में आपको तीन हज़ार पाउच बना के देती है। अगर आप तीन हज़ार रोजाना पाउच नहीं सेल करते हो, दो हज़ार से पच्चीस सौ पाउच भी सेल करते हो और एक रुपये का प्रॉफिट गिनते हो तो भी आपको रोजाना दो हज़ार से पच्चीस सौ रुपये का प्रॉफिट होता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप हमारे आने वाले नए नए वीडियो देख सकें। Thank you.